अनमल स्टूडियो तूपग्लू और एक चाकू हम फूल को भी इसे भेड का शरीर बनाएंगे और मैं दो-तीन काटकर ध्मेडों का जुन बना दूँगी ठीक है? तो इसे पलटिये और छोटे-छोटे फूल काटिये ध्यान रखिये कि हम इसे चाकू से काट रहे हैं इसलिए इसे कभी भी अकेले मत करना और हमेशा किसी बड़े की मदद जरूर लेना ये तो लग रहा है एक बादल हाँ, ये लग रहा है है ना? हाँ ये हमारी दूसरी भेड जिसे मैं खीच के निकान है ये रही हमारी दूसरी वाली और हमारी तीसरी वाली तीसरी वाली, बिल्कुल तरी तुम्हें पता है भेड कैसे बोलती है? बाब हाँ, इसलिए हम कहते हैं बाबा ब्लैक शीप अब हमारी भेड का शरीज तैयार हो गया है तो हम अगली इससे पर चलते हैं जो है इसका सर हम उसके लिए क्या यूज़ करेंगे? हम ओलिब्स यूज़ करेंगे ठीक है? तो हम इसे ऐसे शुरू करते हैं एक छोटा पूल लीजे और उसमें एक टूथपिक लगा दीजे ये बहुत आसान है अब हम ओलिब्स लेंगे और तूथपिक में फसा देंगे हम एक और छोटा पूल लेंगे एक छोटा पूल उसमें तूथपिक लगाएंगे और रोहानी तुम इसका सर लगाओ अब हम ओलिब्स पर गूगली आईज लगाएंगे इसके लिए मैं सूपर ग्लू यूज कर रही हूँ दोनों तरफ एक लगाया दें यूगो रोहानी तुम्हें क्या लगता है अच्छा लग रहा है हाँ तो क्या तुम कुछ चिपकाना चाहोगी एक लो ये लो इस पर थोड़ी गोन लगा देते हैं ठीक है ग्रेज एक्सलेंट ये दोनों तो तयार हैं क्या हमें एक जुन बनाएं येस ये फेडो का जुन तयार है अनम मस्टूडियो